असलामों अलेकूम जीर वीवर्स, आज की जो यो वीडियो है Microsoft Word के बारे में है अगर आप Microsoft Word पे बिल्कुल कुछ भी नहीं जानते बिल्कुल आपको पता भी नहीं है इस वीडियो के देखने के बाद तो आप इस एहल हो जाएंगे के आप इसके एक माहर कहलाएंगे बस मेरे साथ रहिए और अगर आप चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ पिल आइकन को भी क्लिक करना ना बोलिए लेट स्टार्ट करते हैं Microsoft Word Microsoft Word जैसे नाम से ही जाहर है ये Microsoft Office का एक जिली प्रोग्राम है Microsoft Office कई प्रोग्रामों पे सब प्रोग्रामों पे मुश्तमिल होता है जिसमें Microsoft PowerPoint, Microsoft Excel, Microsoft Access Microsoft Outlook, Microsoft Word वगेरा शामिल है तो Microsoft Word जो है वो एक ऐसा प्रोग्राम है जिसमें हम letters वगेरा लेक सकते हैं यानि दफ्तर में जो भी काम होता है दफातर में तो ज्यादातर Microsoft Word में होता है याप यहां स्टार्ट पे जाएंगे तो यह आपके सामने आएगा Microsoft Word या सिर्फ Word लिका होगा मेरे पास Virgin है World 2013 तो आपके पास कोई भी Virgin हो उसके साथ वो लिका होगा लेकिन वर्ड ज़रूर होगा अगर आपको फिर भी नमले तो यहां पे यह सर्च है यहां पे टाइब हेर टू सर्च यहां पे आप डबलियो ओ और डी लिक दे और अपने कीबोर्ड का इंटर का बटन दबाएं तो अटमेटिकली Microsoft Word जो है वो कुल जाएगा जब आप उसको इंटर कर देंगे यानि कॉल देंगे तो फिर यह आपके पास इस किसम का इंटर्फेरिंस आ जाएगा यह जो इंटर्फेरिंस है इसमें आप देखें कुछ इसमें बने-बने तेंटर्फेरिंस पड़े हुए है इस तेंटर्फेरिंस में से अगर आपको कोई पसंद आता है तो उसमें से अपनी लिकाई वो एड़ करके आप उसमें लेख सकते हैं लेकिन छोंकि हम बिल्कुल आगास करते हैं लहाज़ा हम ब्लैंक डाकुमेंट में जाएंगे तो आपने भी ब्लैंक डाकुमेंट पे क्लिक करना है और इसके बाद क्लिक करने के बाद आपने क्या करना है ये आपके पास जो सामने आ रहा है ये कहलाता है रिबन्स ये रिबन्स हैं और इस में मुक्तलिप किसम के टूलज और टेब्स मूझूद हैं यह टेब्स हैं और हर एक टेब्स यह देखो ना हEMA एक टेब हैं Jud Персजान एक टेब्स हैं और इस टेब्स के अंदर मजीढ टूलज होते हैं और इसको कैसे इसमोल करते हैं इसमें हम पढ़ेंगे, हम देखेंगे कि ये कैसी यूज़ होते है सबसे पहले हमारे पास ये आ रहा है File, File में क्या चीज़े File के मतलब ये Enpo है Enpo Mean के इस Documents कोई Information है मेरे जो ये Documents है ये एक पेज़ पर मुझतमिल है, Words इसमें कितने लिखे के Zero अभी मैंने कुछ नहीं लिखा, इसलिए Zero शो कर रहा है और Total Editing Time जितनी दफ़ा इसमें Editing करोगे तो वो इसमें Show होगा कि इतनी दफ़ा इसमें Editing हो चुकी है तो ये आपके एक Secrecy भी आपको Show करता है इसी तरह आप टैटल भी एट कर सकते हैं, टैग्स भी एट कर सकते हैं कमेंट्स भी कुई लेख सकते हैं इसके साथ और यहां से आप इसको Protect Document अगर आपने उसको क्या करना है, Incript with Password पासवर्ड लगाना है तो यहां से आप इसको अपने फाइल को पासवर्ड लगा सकते हैं यह पर क्लिक करेंगे और यहां पर आपने पासवर्ड टैप करना है ओके करना है और जब भी पिर आपने अपना फाइल कोलना है तो आपने उसी पासवर्ड के जरीए ही कोलना होगा आके हैं इंस्पेक्ट डाकुमेंट अगर चेक करना है इसको तो यह बाद में यह चीज़े हम इसको डिसकस करेंगे नेक्स्ट हमारे पास इसमें नीव नीव के मतलब है के नया फाइल मैंने अलड़ी ब्लैंक पे क्लिक कर दिया था और अब भी भी यही एंटरिफरेंट्स आया है नीव नेक्स्ट हमारे पास इसमें है ओपन ओपन का जो यह अप्शन है अगर आपने कोई फाइल सेव की विए अगर वो आपने कोलना है तो यहां से इसको ओपन करना है रिस्टिन कोई डाकुमेंट्स है यह नहीं है तो रिस्टिन डाकुमेंट्स में देख सकते हैं यह कंप्यूटर के अंदर है कहीं पढ़ा हुआ है तो यहां पे ब्राउस कर लें प्राउस के बाद आप जहां डिस्टिनेशन दे रहें यह नहीं कि D फाइल में पढ़ा है E ड्रैव में C में पढ़ा है तो जहां आपने सेव किया है यह फोल्डर का नाम देना है और उसके बाद ओपन करना है तो आटमेटिकली वो आपका फाइल ओपन हो जाएगा आगे हमारे पासे सेव सेव का मतलब है जब आप काम मुकमल कर ले तो आपने अपने फाइल को सेव करना है वैसे आपने स्टार्ट में ही अपने फाइल को सेव रखना है ताके यह सेव ही रहे जो भी changes होते रहें और आप control s दबाते रहें तो वो save, उसी में save होते रहेंगी अगे है save ways save ways का मतलब होता है कि आपने एक file save किया हुआ है और वो file उसी तरह रहें यानि उसमें कोई changes ना हो और उसी के मताबक एक और यानि उसी तरह का एक और file आप उसको बना दें और उसमें आप मजीद changes करें तो जो save वाला है वो original उदर रहेगा और save ways वाले में वो changes फिर होती रहेगी आगे हमारे पास है print का option document complete हो गया print दे दें और आप उसको print कर सकते हैं इस पे click करेंगे तो यहाँ पे आपके पास जो भी printer इस्टाल होगा वो देना है और इसका print का option दबाना है pages आपने यहाँ से इसको एक page देने तो current page जिस पे आप काम कर रहे हैं custom में मतलब कौन से page से कौन से तक यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक से 15 तक या जो भी pages जिस आप print करना चाते हैं वो कर सकते हैं share का मतलब होता है कि आप इसको share करना चाते है email के जरीए यह मुक्तलिब किसम के चीजों या save to cloud करना है तो यह आप share भी यहाँ से कर सकते हैं export भी कर सकते हैं यहाँ से कि आपने इसको अगर PDF या XPS documents बनाना है कर देंगे तो आपका जो फाइल है वो PDF में हो जाएगा आगे हमारे पास एक close close का मतलब है कि मैं इस document को close करना चाता हूँ आगे हमारे पास options तो इसमें से कुछ options मुझूद होते हैं लेकिन अभी आप beginner से इसको भी छोड़ देते हैं लहाजा अभी हम मसीद आगे पढ़ते हैं home tape के उपर home tape एक बहुत जबरदस किसम का tape है इसमें बहुत सी चीजें है जो के अगर आप ये दो tape भी सीख ले तो आप MS Word को बिलकुल आप अपरेट कर सकते हैं आपको कोई problem नहीं रहेगा home tape में क्या है इसमें ये देखें ये हमारे पास clip board है यहां से यहां तक clip board का जो हमारे पास है और यहां से यहां तक जो है इस ribbon में यह जो tools मुझूद है ये fonts के tools है और यहां से यहां तक जो tools हैं वो paragraph के tools है fonts tools हम पहले fonts tools को करेंगे क्योंकि जब हम कोई कुछ लिखेंगे कुछ उसमें काम करेंगे तो उसके बाद ये जो बाकी option है वो appear होंगे अभी देके ये बिल्कु डिसपेर शो हो रहे हैं ये active नहीं है क्योंकि कोई काम नहीं हुआ इसलिए हमें कुछ लिखना चाहूंगा अभी है अभी ये मैंने लिख दिया है अभी मैंने इसमें कुछ करम कर लिया तो आप देख लें कि जब मैं इसको सेलेट कर लेता हूं तो जो ये options हैं ये देखें ये अभी appear होगे clipboard के जो option है वो appear होगे वो अभी show हो रहे है तो अभी आपने क्या करना है ये देखें ये cut cut का मतलब होता है कि यहां से बिलकुल खतम करें और आप मजीद इसको intercup button डबाएं और फिर यहां पे आप इसको क्या करें पेस्ट पेस्ट का मतलब है कि वहां से खतम करना और यहां पे डालना ये देखें ये वहां से मैंने cut कर दिया और यहां पे paste कर दिया अब दोबारा भी भी पेस्ट करता हूँ क्योंकि मैंने cut में already उसकी copy वजूद है अभी मैं दोबारा इसको यहां से यहां तक क्या करता हूँ सेलेट करता हूँ और copy copy और cut में क्या फरक है copy में copy में वो चीज जो original जहां पर है वहां पे रहेगी और आगे उसकी वो copy बनेगी ये enter करता हूँ ये देखें इसको फिर paste करता हूँ तो जब मैंने paste कर लिया तो वहां Microsoft जो वड़े वहां भी रहा और यहां पे भी वो आ गया तो cut जो है वहां से मुकमल हतम कर देता है जबके copy वहां भी रहता है और आगे फिर उसको करता है आगे भी वो paste कर सकते हैं आगे हैं मासवाब हमारे पास है format painter format painter का काम होता है format painter का मतलब है कि आपने इसमें कोई भी उसको format देना है यह format printer पे क्लिक कर दे और फिर यहां से इसको bold कर दे wait sorry just wait लाइदा एक और करता हूँ यह format मैं format पे क्लिक कर दिया मैं कहता हूँ कि जो मेरी next लिकाई है वो bold हो, italic हो, underline हो तो मैंने लिख दिया macro, soft, world यह देखें तो यह format का मैं अब मैं कहता हूँ कि इसी यह format तमाम जो मेरे documents है या जो यह लिकाई है और यह लिकाई है एक ही तरह हो तो फिर मैंने तो इसको मेरे क्या करना है format painter पे क्लिक करना है तो देखें यहां पे जब मैं इसको select कर लूँगा तो देखें वो same format जो है ना वो उसमें आ जाए ना format painter में यह काम होता है next हम आगे चल बढ़ते है यह क्या है किलिबरी लिका हुआ हुआ है यह क्या है यह फॉ्ण्ट्स है मुखव लिकारम के फॉर्ण्स है इदर है आपने select करना है और यहां फिर मुखव लिकारी विकार sexual जो भी चीज पिर्शिख ऐ। तो आप उसको अपने हिसाब से उसको change कर सकते हैं यह देखें मैंने इसको और कर दिया ये ब्राडवे इसको में कोई और भी ये टाइम नीव रोमन्स है एरियल है तो ये मैंने इसमें आप चेंज करते हैं लेकिन ज्यादा तर इसको जो आफिसेज में टाइम नीव रोमन्स या एरियल या किलिबरी ही चलता है अगे हमारे पासे ये फॉंट का साइज है मेरे फॉ है तो आप यहां से इसको 24 कर सकते हैं तो यह देखें यह बड़ा हो गया 24 हो गया साइज इसका यहां से इसको साइज आप चेंज कर सकते हैं अमोमन जो साइज होता है वो 12-14 ही रहता है आगे हमारे पास ये एक शॉर्ट काट है इंक्रीस पॉंट्स के शॉर्ट काट्स हैं तो आप उसको कर सकते हैं आप उसको increase and decrease अभी यह decrease हो गया तो यहां से आप इसको increase पे भी जो लिका हुआ है इसको जब आप माउस पे क्लिक करेंगे तो यह बॉर्ड लो जाएगा यह लिकाई होगी वो बॉर्ड हो जाएगी और Unboard करने के लिए ये Undo कर सकते हैं इसको आप इस बटन पर या इसको वापस प्रेस करेंगे तो ये हो जाएगा Unboard इसी तरह ये Atolic है आप इसको Atolic Show करना चाहते हैं ये Style है Atolic तिर्चा Show होगा तो ये Undo कर सकते हैं ये यहां से दोबरा प्रेस करके वापस अपने हालत में ला सकते हैं इसी तरह ये Underline लिका हुआ है तो ये Underline कर सकते हैं अपने लिकाई को या किसी पार्ट को आप उसको Underline करना चाहते हैं तो यहां से आप इसको Underline कर सकते हैं आगे हमारे पास है ये Overline ये Strike टू होता है Cross something out by drawing a line through it यानि उसके उपर से एक लाइन गुजारना ये देखें उसके अंदर से एक लाइन Overline जो है वो इस्तेमाल होता है Overline के लिए और इस पे दोबारा क्लिक करने के वो Overline खतम हो जाता है आगे हमारे पास X2 और X2 ये देखें ये होता है Formulas के लिए ये Powers कहीं में आपको चीज लिखते हैं तो वो Power के लिए इस्तेमाल होते हैं Formula वगेरा ये मैं लेक लेता हूं कि X का जो Power है वो कितना होना चाहिए 2 है तो मैं इसको जब 2 लिख दिया और मैंने इसको क्लिक कर दि और ये करना है ठीक है आगे हमारे पास है ये एक Styles है मुख्तलिब किसम के Fonts के Reflection Styles है ये आप इस पे जैसे Select करेंगे तो यहां से मुख्तलिब किसम के Reflection के जो Styles है वो यहां मुझूद है आप उसको Style में लिकाई डाल सकते हैं कोई भी किसम की लिकाई ये कोई भी Style आपको पसंद होता है तो यहां से आप उसको बने बने Style में डाल सकते हैं लिक्स हमारे पास है ये हमारे पास Highlightर है किसी जगा को आपने किसी Words को Highlight करना है उसको तवज्जद दिलाने के लिए होता है तो आप उसको Highlight कर सकते हैं तो अपम्पूठिज करता ह palabra ह इसको highlight करता हूँ देखें ये highlight हो रहा है तो ये show हो रहा है highlight में यहां मुक्तलिब करने हैं जो कोई और भी color आप डाल सकते हैं तो ये एक निशान दही के लिए इस्तिमाल होता है आगे मारे पास है font का जो color है font का color क्या हो रहा है ये मेने fonts है इसका color red होना चाहिए भी इसमें मुक्तलिब किसम के colors पड़े हैं black करना चाहता हूँ तो मैंने इसको black कर दिया तो यहां से आप इसके fonts के colors को change कर सकते हैं next हमारे पास है ये ponetic guide है ponetic guide ज्यादातर इस्तिमाल नहीं होता लेकिन उन languages में इस्तिमाल होता है वो languages type करने के लिए इस्तिमाल होता है जो languages characters पर मुश्तमिल हो जैसे koreans हैं जैसे chinese हैं और या इस किसम के जो भी characters के होते हैं उसके साथ वो show किया जा सकता है मिसाल के तो मैं लिक लेता हूँ चलो मैं आपको समझाने के लिए लिक भी लेता हूँ ये न कहें के ये किस लिए होता है चलो मैं लेकी लेता हूँ अभी मैं इसको language के change करता हूँ और मैंने language Chinese कर दिया मैं लेके लेता हूँ वाश्र इशाक तो मैंने ये लिख दिया है वाश्र इशाक अब देखें ये जो बिंदा चैनीज नहीं पढ़ सकता तो उसकि लिए ये करेक्टर पढ़ना बहुत मुश्खिल होता है तो इसलिए इसके ह्म के जो लैंगविजिस होते है या जापनीज होगी है चैनीज होगी तो इस किसम की जो language होते हैं उनके लिए ponetic guide इसमें लाए गया है ताके आप उसको पढ़ सकें आराम से आप इस पर click करेंगे click करने के बाद आप इसको okay कर दें जब आप इसको okay कर देंगे तो ये उसके उपर अंग्रेजी में वो लफ्स शो करेंगे और आप उसको पढ़ सकते हैं मैंने पढ़ाता ना वा श ये देखें श इशा ख तो मैंने इसके उपर अपने लिए ponetic guide ये जिसको opinion कहते हैं ये opinion उसको उपर मैंने डाल दिया और आप इसको अभी पढ़ सकते, या EU नहीं आप भी पढ़ सकते, इसको तो ये इस गाइड के लिए पॉनिटिक गाइड इूज रोता है नेक्स्ट हमारे पास है, इसमें ये Clear All Format मैंने कोई भी Format लगाया हुआ इसको, तो मैंने तमाम Format को Clear करना चाता हूँ तो original हालत में लाने के लिए मैंने clear all format पे click कर दिया मैं control z करता हूँ दोबरा आप देख लें ये clip ये खतम होगी next हमारे पास ये bracket में ए जो है न उसको बन किया हुआ है तो ये आप देखें मैं इसको bracket में show करना चाहता हूँ उस पे select कर दूँगा तो ये आप उसको bracket story कहा रहा हूँ table में table या उसको दैरे में show करना चाहता हूँ तो आप उसको इस तरीके से दैरे में show कर सकते हैं next हमारे पास है ये enclosed characters है याँ आपने कोई भी characters लेना है तो यहां से आप कोई भी characters ले सकते हैं याँ characters की जो guides है वो यहां ले सकते हैं symbols हैं तो यहां पे आप यहां से ले सकते हैं इसकी ज़्यादर जरुवट नहीं पड़ती दूसरी languages में हो सकते हैं इसकी जरुवट हो लेकिन यहां पे इसकी कोई जरुवट नहीं है next हमारे पास है bullet point ये bullet क्या काम करते हैं आपने देखा होगा कई चीज़ी bullet में show किये जाते हैं तो ये देखें Microsoft में लिख रहा हूँ just wait मैं change करता हूँ language को Microsoft Office में और कौनकों से प्रोग्राम होते हैं Microsoft इसमें होते हैं MS Microsoft लिख लेता हूँ MS English को MS लिख दिया मैंने MS World यार language change करें पड़ेगा MS World है उसके बाद है PowerPoint है उसके बाद इसमें Access है आगे Excel है तो ये उसके अंदर प्रोग्राम है अब देखें मैं कहे रहा हूँ कि इसकी ही component है इसको मैं बुलिट में शो कर सकता हूँ यहां से आपने देखा होगा तो यह देखें को मैंने बुलिट में शो कर दिया यह देखें मुक्तलिब किसम के बुलिट यह मैं चेंज कर लेता हूँ ताइम रूमन में तो यह देखें इस किसम के जो बुलिट्स होते हैं वो यहां से ही डाले जाते हैं देखें, मुख्तलिक किसम को बुलिट्स पॉइंट है यहां पे मुझूद हैं, बने बनाएं तो यह इस किसम के बुलिट्स पॉइंट वगेरा यह आप डाल सकते हैं खतम करने के लिए none पे क्लिक करेंगे डालने के लिए आप उस पे क्लिक करेंगे bullet जो भी आपको पसंद हो यह हमारे पास next है one two three जैने numbering देने के लिए आप यहाँ पे देखो one two three में show करना चाहते हैं यह देखें यह इस किसम के one two three में यह मुख्तलिब किसम के बने-बने styles मुझूद है ABCD में भी show कर सकते हैं और इस तरह भी आप इसको show कर सकते हैं यह देखें next हमारे पास यह जो heading वगईरा के लिए इस्तमाल होता है ज्यादतर लेकिन इसकी ज़रूत नहीं है क्योंकि यह chapters वगईरा ज्यादतर जो use होता है मिसाल के तोर पर आपने research paper लिखना है वगईरा तो उस किसम के जो heading वगईरा के लिए वो इस्तमाल होता है यह यहाँ पर use हो रहा है left, right, sorry center and right and justify अब यह अगर आप लिखाई को left पे show करना चाहते हैं left पे दबा देंगे तो यह left पे होगा center में show करना चाहते हैं तो इसको center पे click करें और अगर left पे, right पे रखना चाहते हैं तो यह आप इसको right पे कर सकते हैं यह देखें मेरे लिखाई right पे show होगी page के और next हमारे पास है justify justify का मतलब यह होता है मिसाल के तरू पर यह मेरे county's के बना लेता हूँ दो team अब देखें यहाँ पे में इसको यह जो मेरी lines है यह देखेंhem, यह line अदर तो बराबर है यहाँ पे जो lines है वो बराबर है लेकिन यहाँ पे जो line है end पर तो वो बराबर नहीं है जी यहां पर है य जो एनफ बिल्कुल पीचे है तो इसकी जो justify करने के लिए आप इसको justify कर दें तो यह फिर इदर भी lining बराबर होगी और यहां पे भी ही line बराबर होगी तो यह justify इस मकसद के लिए ही इस्तिमाल होता है आगे हमारे पास है यह right side पे लेकि जाना decrease indent होता है और increase indent होता है तो decrease indent वगरा क्या काम करता है वो भी same लेकें यह इसको मैं वापस करता हूँ और यह यहां इसी के जरीए आप इसको आगे लेके जा सकते हैं लेकिन उसका जो A, B, C, D बिलकुल बराबर ही आएगा वहां पे अगर हम कर रहे थे ना left, right तो वो A, B, C बराबर नहीं आ रहे थे लेकिन जब यहां पे करेंगे यह देखें बिलकुल उसको लेके जाने के लिए हम उसको indent को आगे लेके जा सकते हैं लेकिन उसका जो बिलकुल लाइनिंग बिलकुल बराबर आएगी इस तरह इस से बैक भी बैक ला सकते हैं यह दे बैक करने के लिए होता है और यह होता है लाइन स्पेस आपके इनके दर्मियान में यानि एक लैन का दूसरे लैन के दर्मियान कितना space होना चाहिए तो यह space है यहां पे देखें यह space में बढ़ा सकता हूँ कम कर सकता हूँ 2 पे कर सकता हूँ 1 पे कर सकता हूँ अमोमन हम 1.5 पे ही रखते हैं यह land spacing है ये देखें one find five पे मैंने रख दिया है और ये indent में इसको मैंने तुछा सा आगे कर लेता हूँ आगे हमारे पास ये colors हैं आप अपने किसी चीज़ को color देना चाहते हैं तो आप इस यहां से color दे सकते हैं ये देखें मैं color देना चाहता हूँ background पे मैंने इसको color देती है देखें इसको color के लिए ही इस्तेमाल होता है ये color dropper है तो आप इसको color डाल सकते हैं कोई भी color अपने लिकाई के background पे डाल सकते है तो ये उस मक्सद के लिए ही इस्तेमाल होता है आगे हमारे पास हैं ये टेबल के लिए इस्तिमाल होता है क्योंकि टेबल हमने इंजर्ट करना है एई इसमें इंजर्ट वाले टेबल में तो लहाज़ा हम आगे बढ़ते हैं इसको छोड़ते हैं इसी इंजर्ट में इसका फिर डिसकस करेंगे insert अब देखे insert table अब मैं यहां पे कोई table insert करना चाहता हूँ यह देखे insert यह देखे इसमें pages है, table है, isolation, illustration है, apps है और इस किसम की जो चीज़े हैं यह इस ribbon में मुझूद है मुक्तलिब किसम के tapes है और tools है अब यह मैं tables tools को मैं पहले करता हूँ यह table पे click कर दिया और मैं यहां से अपने मर्जी का कोई भी table यहां से ले सकता हूँ मैं कहता हूँ कि इसके इतने इतने column होने चाहिए और इतने rows होने चाहिए तो मैं insert कर सकता हूँ और अगर इसमें मुझूद नहीं है, देखो 8 by 10 तो इसमें मुझूद है लेकिन आप कहते हैं कि नहीं, इन से मेरे ज्यादा होने चाहिए तो यह आप यहां से insert कर सकते हैं freestyle है, यहां पे कितने column होने चाहिए 20 column होने चाहिए और rows कितने होने चाहिए, 200 होने चाहिए तो यह आप यहां से इसको insert कर देंगे तो ये सारा को चाप को ये देखें काफी सारा हो उसने इंजर्ट कर लिया यानि आपके जो टेबल है वो बन जाएगा जब देखो आपने इंजर्ट कर दिया टेबल तो ये वो स्टाइल जो हम वहाँ पे बॉर्डर्ज ये हॉम में ये मुझूद था ये वाला ये देखें इस पर लेकर ने ये बॉर्डर्ज तो ये इंजर्ट में भी ये बॉर्डर्ज आ रहा है तो अभी हम उसको डिसकस करते हैं जब इस पर जब आप इसको इंजर्ट करते हैं तो ये वाला इसका जो डिजैन जो है वो कुल जाता है इस design में वो कहते हैं कि हिटर का जो रो है वो show होना चाहिए या होना चाहिए तो ये मुख्तलिब किसम के बैंडिट रॉज वगरा ये होने चाहिए नहीं होने चाहिए नहीं होने चाहिए लास्ट कालम होना चाहिए नहीं होना चाहिए तो ये आप इसको इसमें देख लगा सकते हैं और यहां पे मुख्तलिब किसम के कलर्स में मुझूद हैं। जितना भी आप चाहें उसमें मुझूद हैं। बिलकि इसको मेडिपाई भी कर सकते हैं। मैं कहता हूं कि नहीं यह कलर और होना चाहिए। तो मैं आप उसको मोडिपाई कर सकते हैं। से यहां से modify save तो यहां से आप उसको कोई भी और color दे सकते आदेकि मैं कहता हूँ कि इसमें यह वाला font use होना चाहिए और color यह वाला use होना चाहिए लाइनों का और यह देखे मैंने modify कर दिया तो यह जो lion की color है वो change हो गही और यह है shading किसी खास वो पहले भी हमने डिसक्स का दिया यह वही shading है मैं कहता हूँ कि इस दो जो column है इसमें shade यह होना चाहिए यह नहीं है कोई भी color आप इसमें से select करते वो shading और दे सकते हैं यह देखें यह आप किसमें shading दे सकते हैं next हमारे पास है border style border style का मतलब है जो line हैं यह देखें इर्दगेर्चू line हैं वो single line होना चाहिए यह देखें क्लिक कर रहे हैं किस किसम के line होनी चाहिए तो आपने देखा होगा मुख्तलिप किसम के borders होते हैं यह अब click करेंगे इस पर देखें यह border होगा यह देखें आप ऐसे mouse के जरीए प्रेस करके ऐसे cage ले तो आपको जो border है वो इस तरह cage लेगा और इस border का आपको कोई भी color दे सकते हैं यह यह style दे सकते हैं यह मैंने इसको colors यह भी मैं डाल लेता हूँ तो यह देखें और two lines का हो गया और यह कहते हैं कि यह तीन फीट का होना चाहिए 3 feet पीटी का होना चाहिए तो यह देखें नहीं मोटा होगा तो यह border के लिए ही इस्तिमाल देखेंगा अब यह वो चीज़ यहां पे आ रहा है कि borders की जो line है वो show होनी चाहिए यह नहीं होनी चाहिए यह देखें अब मैंने पिक्चरस पिक्चरस का ये जो dool है ये आपने अगर कहीं पिक्चर पढ़ा हुआ है आपके का इू志ेजल्ड आपके पास एडर में सीचल में कहीं भी पढ़ा है लुब्याइव किसी फोलडर वे पढ़ा हुआ है तो आप यहां से ही उसको insert कर सकते हैं यहां यहां पे show करना चाहता हूँ मैं इसको insert करता हूँ और save pictures में कहीं मेरे पास pictures ही नहीं है बतकिस्मती से try करता हूँ कोई pictures मिल जाए यह देखो picture देख पड़ा हुआ इसको मैं insert कर लेता हूँ यह देखें एक pictures था मैं इसको यहां insert कर दिया मैं देख लेता हूँ कोई और pictures ताकि आपको सही समझ आ जाए जी वाइटी हाँ जी यह मेरे पास picture आ गया यह देखें मैं insert कर दिया अब वो जो picture है वो मेरा यहां पर insert हो गया अब यहां से मैं इसको छोटा बड़ा कर सकता हूँ यह देखें जब आप इसमें picture insert कर लेते हैं तो उसके बाद आप उसकी जो format tools हैं वो कुल जाएगा picture tools जो format हैं वो जाएगा और फिर आप यहां से इसकी setting कर सकते हैं मैं कहता हूं के मेरे जो picture ही उसकी borders होनी चाहिए इसकिसम का border होना चाहिए यह देखें तो border show होगा यह मैं कहता हूं के इसकिसम का show होना चाहिए तो यह वाला border show होगा जो भी आप में समय जो style पसंद कर देते हैं तो वह स्टायल इसमें से उठाके वह आप पसंद कर सकते हैं ठीक है यह था पिक्चर फार्मिट और इसके बाद फिर आप इसमें से पुजीशन कर सकते हैं कि मेरे पिक्चर की पुजीशन किदर उनी चाहिए यहां से आप पुजीशन स्लैड कर सकते हैं कि यह देखें टॉप पे होना चाहिए रैट पे होना चाहिए या बाटम पे होना चाहिए अब देखें बाटम पे चला गया पेज की बाटम पे यहां पे आप इसको इसकी जो अलैंडमेंट है या इसकी पुजीशन है वो रख सकत है आगे हमारे पास है यहां से इसका जो आप क्लिक कर देते हैं तो यहां से इसका कलर जो है वो आप इसमें से चेंजिंग कर सकते हैं कोई कलर आपको डार्क लाइट कोई भी करना चाहते हैं तो यहां से इसकी कलर जो है न वो चेंज कर सकते है ठीक है अच्छा इसको मैं कंट्रोल जी करता हूँ और यहां पे देखें इसमें भी मुख्तलिब किसम के जो कोरेक्शन्स मुझूद है यानि जो आपको स्टैल पसंद आता है वो इसके अंदर मुझूद है इसी तरह और और यानि एवट्टिक्स में भी मुख्तलिब किसम पे एफट्स मुझूद हैं तो आगर आप अप्लाई करना चाहते हैं या तो इसके समके जो एफट्स हैं वो इसके अंदर मुझूद हैं तो आप इसमें डाल सकते हैं यह देखें मुझर मेरी पिक्चर्स हैं वो बिलकुल एक स्टाइल में हो गया यह देखें इसी तरह रेमूव बैगराउंड आप किसी पिक्चर्स का जो बैगराउंड है वो आप रेमूव कर सकते हैं यह मैंने रेमूव बैगराउंड पे क्लिक कर दिया और यहां से मैं इसको आगे पीछे केंच लेता हूँ अब देखें वो जो background है वो खतम हो गया है, red background का था और अभी background इसका खतम हो चुका है, तो यहां से आप इसका background भी change कर सकते हैं इसको मैंने वापस कर दिया, तो यह था pictures insert options में कुछ चीजे आगे हैं हमारे पास online pictures अगर आपके पास net मुझूद है तो आप online भी pictures को find कर सकते हैं और इसमें insert कर सकते हैं आगे हमारे पास shapes हैं तो ये मुख्तलिब किसम के free style shapes मुझूद होते हैं आपने देखा हो इस तरह arrow show करने के लिए आपने देखा होगा कोई इसमें arrow show कर रहा है कोई किस किसम की जो चीजे हैं वो show करते हैं तो ये arrows बगएरा इसमें free style के पड़े हुए हैं इसमें पिर आप मुख्तलिब किसम के colors दे सकते हैं उसको और यनि जब इस पे double click करेंगे तो ये सारा जो option से वो पुल जाएगा और यहां पे आप उसको अपने style से अपने shape से वो उसमें डाल सकते हैं ये shapes हैं इस shapes के अंदर कापी सारी shapes हैं और ये जो भी आप देखा होगा इस किसम के shapes होते हैं तो इस पे देखो ऐसे करते हैं और इसके उपर लिखते हैं खुशखबरी यनि इस किसम की जो tools होती हैं वो इसमें use होती हैं आगे हमारे पास है chart some smart charts and some things तो ये मैं end पे चला गया हूँ ये हमारे पास है smart art smart art के अंदर lists मुजूद, process मुजूद है बना सकते हैं, hierarchies बना सकते हैं मैंने इसको insert कर दिया okay कर दिया, hierarchy उपर हमारा इसको मैं hierarchy कर लेता हूँ कि president होता है, president की नीचे क्या होता है, इदर नीचे लिखता हूँ prime minister होता है हाँ, तो ये इस किसम की जो hierarchy इसकी नीचे क्या होता है, ministers होते ministers ہوتے, chief ministers ہوتے यह जो भी चीज़े होती है इस किसम की जो hierarchies होती है वो इसमें इस्तिमाल होती है जब इसमें double click करेंगे तो यहां से आप इसका color भी change कर सकते हैं कोई भी style, कोई भी color combination आप इसमें दे सकते हैं उसके लिए और यहां से इसमें मुक्तलब किसम के इसके format मुझूद है अच्छा, next inserts में जो चीज़ है वो chart है यह chart किसी data को chart में show करने के लिए मैं इसको एक और enter करता हूँ और एक और अगले सब्सक्रावे पे चलता हूँ यह insert chart है आप में chart पे click कर दिया और chart में आपके पास line chart है याने लाइनों में आपने देखा होगा वो show करते हैं इस किसम के चार्ट होते हैं या पाई चार्ट होते हैं आप इस किसम के चार्ट भी आपने देखी होंगे बार चार्ट होते हैं इस किसम के लंबाई में होते हैं वह सकते एरिया की लिहास हे होते ही वो भी होते तो इसके में मुखतलिब किसम के चार्ट से मुझा सकते हैं तो आप उसमें ढाल सकते हैं ज्यारत यह कॉलम और pie chart and line chart इस्तिमाल होता है, मैं column chart पे click करता हूँ और फिर उसके बाद ok करता हूँ अब मैं ok करने के बाद क्या होगा, आपके पास इस किसम का ये जो chart in Microsoft Word का जो एक नया window कुल जाएगा इस नया window में आपने क्या करना है इस नया window में आप देखे series है, two, three, four और इस लिखा हुआ है categories, अब मैं आपको थोड़ा सा अच्छा, ये categories हैं तो आप categories में डाल सकते हैं किसी चीज़ का नाम ठीक है अब मैं देखो इस में डाल लेता हूं categories में च्छा डालता हूं, ये categories में डालता हूं, oil prices oil prices oil prices oil हो गया, आगे मैं लेख लेता हूं car prices आगे मैं लेख लेता हूं किसी भी जीज़ को लेख लेते हैं for example food prices और ये मैं कुछ और लेख लेता हूं salaries increase or degrees उसमें क्या है आगे मैं इसको लेख लेता हूं 2019 2019 लेख लेता हूं, मैं तीन सालों को करना चाहता हूं, तो तीन साल लेखूंगा, अगे नहीं तो अगे और भी लेख सकते हैं, मजीद 2019 and 2021 ये देखें, ये देखें, अभी मैं आइश को शो करता हूं कि आइल प्राइजिस 2019 में कम थी तीन तीन रुपे सो रुपे 80 रुपीस और उसके बाद फिर मैं लग लेता हूँ कि जो उसमें था तो 100 रुपे का हो गया और अब वन 80 का हो गया तो यह अब देख रहे हैं तो यह जो है ना यह शो कर रहा है I'll Price को कि schooling प्राइजिस बहुं किया है प्राइजिस पहले जो है ना वो कम थी या ज़्यादा थी यह पहले वो 100 पे थी फिर उसके बाद 80 पी आये और उसके बाद 70 पी चब मैं जस्ट आपको शो करने के लिए देखे अब इस में decrease आया हुआ है आप देख सकते हैं कि ये चार्ट में अब शो कर रहा है तो उसको decrease कर रहा है तो ये इस किसम की जो चीजों के लिए ये चार्ट इस्सेमाल होते हैं जब आप इसको चार्ट पे क्लिक करेंगे तो इसका भी format automatically design कुल जाता है तो आप इसमें मुक्तलिक किसम की design है वो ले सकते हैं तो उसको apply करके आप अपने उस documents को खुब्सूरत बना सकते हैं यहां से colors combination भी change कर सकते हैं यह देखें colors तेज कम ज़्यादा जो भी आपको अच्छा लगें वो आप यहां से डाल सकते हैं ठीक है यह था insert tape में चार्ट के बारे में आगे जो मजीद इसके कुछ tools हैं यह इसमें इस use मौत कम होते हैं जो कुछ tools हैं यह comments हैं यह भी इस्तिमाल होता है लेकिन यह भी ज्यादातर आपने कुई चीज कहीं से लिया है तो उसको comments कर सकते हैं कि यह चीज मैंने कहां से उठाया और अपने यादाश के लिए उसके उपर comments कर सकते हैं मिसाल के तूर पर यह मैं इदर लिख लेता हूँ और इसको मैं comments कर लेता हूँ यह देखें comments तो यह word है और इसको मैं लिख लेता हूँ from net तो यह चीज मैंने नेट से कॉपी किया था तो जब मैं यहां पर जाओंगा तो वो मुझे उसको उसकी वो हालाइट करेगा कि यह चीज आपने यहां से लिया हुआ है फ्यू शेकंड एगू मैंने इसको अपलाइ किया है ठीक हो गया अभी मैं इसको कंट्रोल जी करता हूँ खतम हो गया अच्छा यह कमेंट्स हो गया यह हैपर लिंक वगएरा हम जो एडवांस में वो फिर पढ़ेंगे आगे हमारे पास हैं header and footer यह भी जुरू है यह जो तीन option है हमें सिखनी चाहिए headers का मतलब है कि मैंने अपने page की उपर head में या footer में कुछ चीज डालना है head में आपने के में वो हर एक page पे repeat हो जाए 100 pages हैं 200 pages हैं जितने भी pages हैं इसमें मुझूद है हर page की उपर वो जो मेरा header है वो repeat हो जाए तो मैं लिख लेता हूँ यहां पर enter कर लेता हूँ तो मैं लिख लेता हूँ MI series MI series लिख दिया और मैंने header को close किया अब जब मैं जाओंगा हर एक page पे तो आपको MI series यह नज़र आएगा और यह print भी होगा हर एक page पे print होगा यह देखें यह आप इसमे headers and photos में इस किसम की चीज़े हैं वो डा सकते हैं फोटर में भी वही चीज़ है और header में भी वही चीज़ है अगर आप नीचे show करना चाहते हैं तो फोटर में लिखेंगे और अगर आप top पे page के लिखना चाहते हैं तो वो header में होंगे इसी तरह next है page number तो यहाँ पे top पे अगर आप page number शो करना चाहते हैं तो इस पे top पे click करेंगे तो वो क्या है इसमें मुफ़र किसम के page number मौजूद है तो आप इसमें middle में होना चाहिए तो यह वाइख करें रैट पर अचाहिए यह वाइख करें लड़ पर अचाहिए यह वाइख करें या यह इस किसम के style होए page one of one तो यह आप देखें मैंने click कर दिया one of one मेरे pages total 12 है और यह पहले page में हूँ यह दूसरे page में हूँ two page two of twelve page three of twelve आगे हमारे पास यह इसमें मुखतलब किसम के page style मुझूद है तो यह जो tape था वो हमारा clear हो गया next हमारे पास design है इसमें भी कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो आपको ज्यादा जरूई हो एक watermark है कि आप अपने हर एक page के background में कोई चीज़ शो करना चाते है यह कई नहीं देखा होगा आप लेक लेते हैं इस पे आपने click कर दिया तो उसके अंदर मैं कहता हूँ कि यह don't copy यह में उसके हर page पे मेरे background में नज़र आ जाए यह देखें उसके back पे यह नज़र आए do not copy देखें do not copy और जब आप कर सकते हैं confidential यह देखें confidential इमें लिख दिया तो confidential बैक पे आएगा कई काख़ ओते हैं उस पर गौर्ड़नमेंट तो आप उस पर गौर्ड़नमेंट कर सकते हैं आप उसमें कस्टमाइज भी डाल सकते हैं आप कस्टम कर लें confidential की जगा आप यहां पे अपना नाम लिख दे यह मैं लिख लेता हूँ MI सीरीज मैं लिख दिया और okay कर दिया तो अब हर एक पेज की उपर जो है MI सीरीज ही नज़र आएगा अब मैं एंड पे जाता हूँ यह देखें MI सीरीज अब जो भी प्रिंट जो भी मैं पेजिस इसमें इंजर्ट करूँगा तो उसके बैगराउंड पेज वे ना वो MI सीरीज ही नज़र आएगा अगे हमरे पास पेज ले आउट यह भी अच्छा अप्शन है इसमें पेज ले आउट में क्या चीज़ है यह पेज ले आउट में हैं मार्जन है पेज का कि पेज के लेफट राइट और टाप और बाटम में कितना स्पेस होना चाहिए एक इंच नार्मल सैज हमारा एक एक इंच होता है और आप कस्टुमाइज मार्जन भी डार सकते हैं कि मैं लेफट पे इतना चोड़ना चाहता हूँ यह टॉप पे इतना चोड़ना चाहता हूँ लेट पे जो है न मैं कहता हूँ नहीं 1.5 की जो मेरी लेट पे 1.5 ही रहे यह देखें तो यहाँ पे जो अटमेटिकली यह 1.5 जो है वहाँ पे स्पेस रखेगा इसी तरह हमारे पास औरियंटेशन है कि मैं इस स्पेजों को लेंड्सकेप या पोर्ट्रेट पोर्ट्रेट के मतलब सीधाई में या लेंटसकेप में उस पे काम करना चाहता हूं आगे हमारे पास पेज का जो साइज है पेज के अमूमन साइज a4 चलता है यह मैं a4 कर लेता हूं और आप इसमें जो लंबे काउज होते हैं उसको legal कहते हैं और जो चो चोटे काउज होते हैं जो यूज़ हो रहे हैं वो उसको A4 कहते हैं यह हमरे पास एक Columns यह आप अपने पेजिस को जो उसमें ज्यातर यह अखबारात के लिए इस्तेमार होता है कि उसमें टू कॉलम्स लिखना चाहते हैं टू कॉलम्स त्री कॉलम्स यह लिखेंगे तो जब उसके क्लिक करेंगे तो अटमेटिकली वो कॉलम्स उतना ही लिखेगा ज्यादा नहीं लिखेगा जब आप इसको मुकमल करेंगे एक जो यह मुकमल होगा इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ ताके आपको आपका टाइम जायन आओ यह देखें यह देखें तो इस किसम के जो कॉलम्स में आप उसको शो कर सकते हैं तो यह आप यहां से ही टू कॉलम्स में भी कर सकते हैं और उसमें भी यह देखें भी टू कॉलम्स में हो गया त्री कॉलम्स जतने आप करना चाहते हैं more columns آپ कहते हैं कि नहीं ज्यादा में होना चाहिए तो यह ज्यादा columns में भी हो सकता है तो यहां से जब आप देंगे तो यह अभी ज्यादा columns में हो गया आगे हमारे पास है जो भी बागी चीजे हैं वो अभी इस प्रोग्राम आज की इस lessons में नहीं हो सकते क्योंकि आज के लिए इतना बहुत है और अगर आप लोगों ने यह सीख लिया है अगर आप ने इस पे तवज्ज़ दे दिया है तो आप Microsoft Word में काम कर सकते हैं आपको कोई परिशानी नहीं होगी आगे जो references हैं मेलिंग हैं रिवीव हैं वीव हैं वो advance में होता है references ज्यादा तर इसमें काम होता है books वगरा के जो references डाले जाते हैं मेलिंग मर्ज मेलिंग वगरा वो next में हम discuss करेंगे फिर मिरेंगे एक अच्छी वीडियो के साथ अल्लाहाफेज